Hello friends, welcome to my channel. Pasta macaroni खाना हर किसी को पसंद होता है, तो आज मैं लेकर आई हूँ बहुत ही स्पेशल मज़ेदार macaroni recipe. तो अगर वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। तो चलिए इसे बनाना शुरू करते हैं। दो हरी मिर्च, एक बड़े साइज़ का प्याज, एक बड़े साइज़ का टमाटर और एक शिमला मिर्च, इन्हें बारीक काट कर ले लिया है। ये मैंने 200 ग्राम के करीब macaroni ले ली है। तो अब हम इसे बॉईल करेंगे। तो मैंने पानी गर्म कर लिया है, इसमें हम macaroni डाल देंगे और अब इसमें एक चम्मच ऑयल डाल देंगे, जिससे ये macaroni आपस में चिपकेंगी नहीं। अब इस पर ढक्कन रखकर हम इसे उबलने देंगे। दो मिनट बाद चेक कर लेंगे। तीन से चार मिनट में macaroni बॉईल हो गई है। तो अब हम इसका पानी छानकर इसे अलग कर लेंगे। इसे बनाने के लिए मैंने पैन में एक बड़ा चम्मच ऑयल डाला है। ऑयल गर्म हो गया है तो इसमें थोड़ा सा जीरा डाल देंगे। इसी में हरी मिर्च डाल देंगे और इसी के साथ प्याज डाल देंगे। इसे मिक्स कर लेंगे। एक मिनट तक इसे हम चलाएँगे और इसी के साथ हम इसमें शिमला मिर्च भी डाल देंगे और अब हम इसे दो मिनट के लिए फ्राई करेंगे। इसका कलर थोड़ा सा चेंज हो गया है तो अब हम इसमें टमाटर भी डाल देंगे और इन्हें भी मिक्स कर लेंगे। अब इसमें आधा छोटा चम्मच हल्दी पाउडर डालेंगे, आधा छोटा चम्मच red chilli powder डालेंगे, एक चम्मच नमक डालेंगे। नमक आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग डालें। इन्हें मिक्स कर लेंगे। मसाले मिक्स हो गए हैं तो अब हम इसे ढककर एक मिनट के लिए पकाएंगे। तो एक मिनट बाद हम इसे चेक कर लेते हैं। तो टमाटर हमारे अच्छे से पक गए हैं। अब हम इसमें सॉस डालेंगे। तो मैं दो चम्मच tomato sauce डालूंगी, एक चम्मच schezwan chutney डाल देंगे और इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अगर आपके पास schezwan chutney नहीं है तो ना डालें, इसके बिना भी इसे बना सकते हैं। तो हम इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे और अब हम इसमें macaroni डाल देंगे। इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे।
macaroni pasta हर किसी को पसंद आता है और बच्चों को तो ये खासकर बहुत पसंद आता है। तो देखिए, हमारी macaroni pasta बनकर तैयार है। तो अब हम इसे एक सर्विंग बाउल में निकाल लेते हैं। ये रेसिपी बहुत ही टेस्टी, चटपटी और मज़ेदार बनी है। तो आप इसे एक बार ट्राई ज़रूर करें और अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आए तो इस वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब कर लें और साथ ही बेल आइकन पर प्रेस ज़रूर कर लें, जिससे मेरी हर वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहेगा। फैमिली एंड फ्रेंड्स के साथ इसे शेयर करें। तो चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में किसी मज़ेदार नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए राधे राधे।